Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, सबसे पहले तो आप कमेंट करके ये बताओ कि आप अपने Bike या Scooter की सर्विसिंग कहाँ कराते हो, लोकल गैराज में या ऑथोराइज सर्विस सेंटर में। अब फ्रेंड्स, ये सवाल मैं आपसे इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि मैंने देखा कि बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो कि अपने Bike या Scooter की सर्विसिंग लोकल गैराज में कराना ज़्यादा प्रीफर करते हैं, क्योंकि लोगों का मानना होता है कि गैराज में क्या होता है कि आंखों के सामने काम होता है, जल्दी काम होता है, सर्विस चार्ज कम लगता है, जो लेबर का चार्ज, जो पार्ट्स का जो चार्ज है वो भी कम लगता है और बहुत ही कम पैसे में Bike या Scooter की सर्विसिंग हो जाती है। और भी बहुत सारे रीजन है इसे लोग लोकल गैराज को प्रीफर करते हैं। लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज जिसे आप बिल्कुल मिस मत कीजिएगा अगर आप अपनी गाड़ी की सर्विसिंग लोकल गैराज में कराते हो। देखो, होता क्या है कि लोकल गैराज में चूंकि अलग अलग ब्रांड के, अलग अलग कंपनी के Bike और Scooter सर्विसिंग के लिए आते हैं, ऊपर से अलग अलग इंजन कैपेसिटी के भी आते हैं और इतने सारे मॉडल है, तो कई बार लोकल गैराजेस में बहुत सारे ऐसे पार्ट्स होते हैं जिनका शॉर्टेज होता है, जो कि वो स्टॉक करके नहीं रखते हैं। ऐसे में जब आप अपने two wheeler की सर्विसिंग कराने लोकल गैराज में जाते हो और इन केस जानकारी नहीं होने की वजह से या किसी और कारण से अगर आप किसी एक पार्ट को चेक करने के लिए चेंज करने को नहीं बोलते और वो पार्ट अगर उस गैरेज में उसका स्टॉक नहीं है, तो अक्सर जो लोकल गैराज के मैकेनिक है वो क्या करते हैं, उसे इग्नोर कर देते हैं कि चलो कस्टमर ने भी नहीं कहा, हम उसे चेंज नहीं करेंगे, हम उसे चेक नहीं करेंगे। और ऐसे में जो एक पार्ट इस टाइम पे सबसे ज़्यादा हाईलाइटेड है वो है oil filter. चूंकि आज के टाइम पे बहुत सारे टू व्हीलर्स में oil filter को दिया जाता है और इसका काम जस्ट यही होता है कि जो engine oil है हमने इंजन के अंदर में डाला है, उस engine oil को ये oil filter वो फिल्टर करते रहता है, उसे क्लीन करते रहता है, engine oil में जो भी गंदगी है उसे साफ करते रहता है, जिसके वजह से क्या होता है कि ज़्यादा क्लीन engine oil का इंजन के अंदर में रनिंग होते रहता है। लेकिन अगर किसी भी वजह से जो oil filter है वो अगर गंदा हो जाए, वो जाम हो जाए या काफ़ी लंबे समय तक चेंज नहीं किया जाए, तो फिर वो क्या करता है कि engine oil को अच्छी तरह से क्लीन नहीं कर पाता है, engine oil में गंदगी बनी रहती है, जिसके वजह से engine oil सही तरीके से इंजन के मूविंग पार्ट्स को क्लीन लुब्रिकेट नहीं कर पाता है। पार्ट्स में जो स्क्रैचेस लगने का चांस है वो ज़्यादा होता है, फ्रिक्शन का वेयर एंड टेयर का चांस ज़्यादा होता है और पार्ट्स का लाइफ भी कम हो जाता है। तो oil filter वैसे तो है बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट, लेकिन जब आप oil filter को चेंज करने या चेक करने नहीं बोलते लोकल गैराज में, तो मैकेनिक उसे इग्नोर करते हैं, क्योंकि अक्सर ये जो पार्ट है वो स्टॉक में अवेलेबल नहीं होता है। मोस्टली जो छोटे लोकल गैराजेस है वहां पे तो बिल्कुल अवेलेबल नहीं होता है, अलग अलग ब्रांड की मैं बात कर रहा हूं। तो ऐसे में सवाल आता है कि कब इससे हम लोगों को चेंज कराना चाहिए, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो देखो, मोर और लेस देखा गया है कि जो अलग अलग कंपनी है वो रिकमेंड करती है कि ऑल्टरनेट सर्विसिंग में आपको oil filter को जरूर से चेंज कर देना चाहिए जब आप फ्रेश engine oil इंजन के अंदर में डाल रहे हो। आसान लफ्जों में कहना हो तो जब मान लेते हैं हम लोग आज आपने अपने Bike या Scooter की सर्विसिंग कराई, उसमें आपने क्या किया कि जो oil filter है उसे चेंज कर दिया, ठीक है। तो जो नेक्स्ट सर्विसिंग है वहां पे आप स्किप कर सकते हो, वहां पे आप चेंज नहीं कराओ। उससे जो नेक्स्ट सर्विसिंग है यानी कि जो सेकंड सर्विसिंग होने वाला उसके बाद उसमें आप oil filter को चेंज करा दो, ये ज़्यादा रिकमेंडेड होता है।
लेकिन वैसे भी देखा गया कि अगर आप ज़्यादा चलाने के बाद, पाँच हज़ार से ज़्यादा चलाने के बाद अपने Bike या Scooter की सर्विसिंग करा रहे हो तो वहाँ पे बेस्ट यही होता है कि वहाँ पे आप चाहो तो हर एक सर्विसिंग में भी engine oil के साथ अगर नया oil filter डाल देते हो तो ये भी बेहतर है, इसमें भी कोई नुकसान नहीं है। डिपेंड करता है कि आपका बजट कितना, oil filter का दाम कितना है। तो चाहो तो आप हर सर्विसिंग में भी करा सकते हो, नहीं तो आपको हर हाल में, हर ऑल्टरनेट सर्विसिंग में, हर दूसरे सर्विसिंग में oil filter को चेंज करा लेना चाहिए, इसे बिल्कुल मिस नहीं करना चाहिए। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। वैसे तीन और ऐसी चीज़ें जिनका जानकारी हमें रखना चाहिए जो कि लोकल गैरेज में सर्विसिंग कराते समय हमें ध्यान में देना चाहिए, उसके बारे में आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले मैं फटाफट से आपको कार से जुड़ी हुई कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं वो बता देता हूं। अब मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपके पास कार है और आप अपने कार के लिए 100% जेन्युइन स्पेयर पार्ट्स चाहते हो तो इसमें आपकी हेल्प करेगा Boodmo dot com. Boodmo dot com online spare parts के एक्सपर्ट हैं और यहां से आप इंडियन कंपनीज के साथ साथ जितनी भी विदेशी कंपनी की कार्स है उनके भी 100% जेन्युइन स्पेयर पार्ट्स आसानी से ऑर्डर कर सकते हो। इंटरफेस बहुत ही आसान है, जस्ट आपको अपने कार की manufacturing company, model, year, variant को डालना है। उसके बाद आप अपने कार के मॉडल के हिसाब से 100% जेन्युइन स्पेयर पार्ट्स आसानी से यहाँ पे सर्च कर सकते हो। साथ ही आपको यहाँ पे अपने कार के मॉडल के हिसाब से OEM कैटलॉग भी देखने को मिल जाएगा। कार के हर एक सेक्शन के लिए, जैसे कि इंजन, ट्रांसमिशन, स्टीयरिंग और बाकी के सभी सेक्शन के लिए अलग-अलग कैटलॉग आपको देखने को मिल जाएगा। उस कैटलॉग में उस सेक्शन के सारे पार्ट्स का आपको डिटेल देखने को मिलेगा। पार्ट का नाम, पार्ट का नंबर, पार्ट का डिस्क्रिप्शन, वो पार्ट कितना लगेगा, ये सब आप यहाँ पे देख सकते हो। साथ ही आप हर एक पार्ट की अपने कार के साथ कंपैटिबिलिटी को भी चेक कर सकते हो और अगर पार्ट आपके कार के साथ कंपैटिबल हो जाए तो फिर आप उसे आसानी से यहां से ऑर्डर कर सकते हो। यहां पे आपको 10 दिन का रिटर्न पॉलिसी भी देखने को मिल जाएगा। तो Boodmo डॉट कॉम के ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो प्लीज आप Boodmo डॉट कॉम पे जाए और वहां से अपने कार के लिए स्पेयर पार्ट्स को जरूर से ऑर्डर करें। चलिए टॉपिक पर हम वापस आते हैं। तो तीन और चीज़ों का ख्याल में रखना चाहिए। सबसे पहला है ब्रेक फ्लूइड। और अक्सर बहुत बार देखा गया कि लोकल गैराज में जल्दी काम करने के चक्कर में बहुत सारे मैकेनिक जो ब्रेक फ्लूइड की क्वांटिटी क्वालिटी को चेक नहीं करते, उसे चेंज नहीं करते, उसे टॉप अप नहीं करते। ये बहुत ही ज़्यादा गलत है। तो आप ये मेक श्योर कर ले कि हर एक सर्विसिंग में कम से कम जो ब्रेक फ्लूइड की क्वांटिटी और क्वालिटी चेक हो, जरूरत पड़ने पर उसको टॉप अप कराए, जरूरत पड़ने पर आप उसे पूरा का पूरा चेंज भी कर दे। ये ब्रेकिंग के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सेकंड पॉइंट कूलेंट को लेकर है। आज के टाइम पे बहुत सारे जो Bike जहां पे लिक्विड कूल्ड इंजन को दिया जाता है वहां पे कूलेंट का भी यूज किया जाता है और अक्सर लोग कूलेंट को भी मिस करते हैं, उसे चेक नहीं करते क्वांटिटी क्वालिटी को, तो आप इसे बिल्कुल मिस नहीं करें। सर्विसिंग में लोकल गैराज में आप इसे भी जरूर से चेक करा ले। और तीसरा इंपॉर्टेंट पार्ट है वो है एयर फिल्टर से जुड़ा हुआ। एयर फिल्टर तो हर एक सर्विसिंग में, हर एक गैराज में, चाहे ऑथोराइज सर्विस सेंटर में जरूर से क्लीन तो किया जाता है, लेकिन कई बार सही टाइम पे उसे चेंज नहीं किया जाता है। तो एज पर जो भी आपकी कंपनी रिकमेंड कर रही है, बीस हज़ार किलोमीटर, तीस हज़ार किलोमीटर जब भी रिकमेंड कर रही है तो आप एयर फिल्टर को भी जरूर से चेंज करा ले। बहुत ही महंगा तो नहीं होता, लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट ये भी होता, तो एयर फिल्टर को भी इग्नोर नहीं करना चाहिए। तो फ्रेंड्स ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो कि लोकल गैराज में सर्विसिंग कराते समय आपको ध्यान में रखनी चाहिए। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है कि आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.